हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि मैं आपको ये बता पाऊँ कि आपके इंस्टीट्यूट का अब जो मोबाइल एप्लीकेशन आ चुका है तो वो आप कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे उसमें साइन इन करेंगे और क्या-क्या आप उसमें कर सकते हैं। ठीक है सर, तो आप सबसे पहले जाएंगे गूगल प्ले स्टोर में, यहाँ पे आप सर्च करेंगे campus connect. Campus connect search करेंगे, ये जो सेकंड ऑप्शन आ रहा है इसे आप इंस्टॉल करेंगे, ये वाला ऐप। ठीक है, एक बार आपका ये इंस्टॉल हो गया, आप ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो कुछ ऐसी विंडो आएगी, आपसे लैंग्वेज पूछेगा, आप इंग्लिश हिंदी जो आप चूज़ करना चाहते हैं आप चूज़ कर सकते हैं। ये एक ओवरव्यू ब्रीफिंग देगा कि क्या-क्या करता है ये Campus Connect में, आप क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या देख सकते हैं। तो एज अ पेरेंट आप क्या-क्या कर सकते हैं, एज अ स्टूडेंट आप क्या कर सकते हैं, एज अ एम्प्लॉय आप क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो हम नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आता है सबसे पहले कि आप अपने इंस्टीट्यूट का नाम सर्च कर सकते हैं। तो अभी S R M business school मैं सर्च करता हूँ, एस आर एम जैसे ही लिखा, यहाँ पे हमारा आ गया S R M business school. हमने टैप किया, यहाँ पे लोगो और हमारे कॉलेज का नाम आ गया। हम साइन इन पे क्लिक करेंगे, हमारा यूज़र नेम और user name followed by one two three हमारा बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड होगा, ये हम एंटर करेंगे। हमें यूज़र नेम पासवर्ड हमारे एच ओ डीज़ और ये सब प्रोवाइड कर देंगे और लोग। एक बार लॉगिन किया तो आपका एक प्रोफाइल आएगा बच्चे का। आप अपना टाइम टेबल इसमें देख सकते हैं, आपको जो असाइनमेंट मिला है वो देख सकते हैं, अम, आप ऑनलाइन एग्ज़ाम कुछ है तो वो देख सकते हैं, इवेंट कुछ आ रहा है, इवेंट रिलेटेड टू हॉलीडे या नॉर्मल इवेंट है, या आपकी कोई फ़ीस ड्यूज़ आ रही हैं तो वो सारी चीज़ें दिखाएगा। आपका अटेंडेंस दिखाएगा, यहाँ पे फीसेस दिखाएगा। फीसेस आप यहीं पे ऑनलाइन पे भी कर सकते हैं, जो भी फ़ीस पे करनी है आप यहाँ पे व्यू फ़ीस करके नीचे पे फ़ीस क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे प्रोसीड कर सकते हैं। ऐसा आपको सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं जैसे भी आप पे करना चाहते हैं। अभी मैं इसे कैंसिल कर दे रहा हूँ, मैं वापस ऐप पे आ जाता हूँ।
आप फिर अपने सब्जेक्ट्स देख सकते हैं, कौन से सब्जेक्ट को कौन से टीचर, देन फिर कोई इवेंट है, गैलरी पब्लिश हुई है तो वो सारी चीज़ें देख सकते हैं। कोई टेस्ट या वो सब हुआ है तो उसका रिपोर्ट रिज़ल्ट जो आएगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आप मैसेजेस देख सकते हैं, कोई अगर मैसेजेस भेजा गया है आपको इंस्टीट्यूट से द्वारा। यहाँ पे आप ऊपर बेल आइकन देख रहे हैं, यहाँ पे आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। आप जब भी कोई फ़ीस पेड करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ जाएगा क्या रिसीव हुआ, फिनेंस में कौन सी फ़ीस लगी आप पे, या आप एबसेंट हैं तो वो नोटिफिकेशन। तो बेसिकली सारा आपको नोटिफाई हो जाएगा। किसी भी मोमेंट आपको लैंग्वेज स्विच करनी है, आप यहाँ से लैंग्वेज भी स्विच कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप परफॉर्म कर सकते हैं इस पर्टिकुलर ऐप के थ्रू। धीरे धीरे अभी जैसे जैसे इंस्टीट्यूट और चीज़ें अपडेट करता जाएगा तो सारे टैब्स में आपको आपसे रिलेटेड चीज़ें दिखती जाएंगी। तो ये एक कॉलेज का इनिशिएटिव है जहाँ से आपके लिए हर चीज़ ट्रांसपेरेंट रहे और ईज़िली कम्युनिकेट हो सारी चीज़ें। That's all, thank you. अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें।